है या फ़ूराइब प्रोरागा फार्ट टोबी नौर्मरी इसे कर लो कि ओधिन इस्क दो है यहां पे किया यहां फोड़ा ऐब्रों के इस फोड़ेफा जिलाएट कर यहां पे आएंगे आपने छोड़ा तना है यहां फोरेट से स्टार्ट करते हुए यहां पे आएंगे आप अब लाइट चली गे बहुत बड़ी अब अब ही चाल करो है अज़ाब के भी लिए आप के लिए अब लिए अब लिए तो उपर वाले पार्ट से शेडिंग करते हुए आने आपको इस यह ओवल शेप जो है यहां पे इतने में नहीं करता है अब दीरे धीरे यहां से अपना वह कर वाने लगेगा इस इतने पार्ट में यह शेडिंग नहीं करनी है यह पर पार्ट आप से फिल कर सकते हुए इतना चोड़ा आइब्रों के उपर वाले पार्ट पे ज़रा ध्यान देना है हलका हलका यहां पर भी छोड़ना है हलका हलका बहुत जादा एक ना पूरा एरिया नहीं छोड़ देना हलकी सी शेडिंग छोड़नी है बाकि अपना जैसे हो रहा है यसी करना पूरा एरिया फिल कर देंगा इस तरीके से कर ले रहा है अब नेक में भी कर लो नॉर्मली नॉर्मली टू भी से करना है ओके लेकिन ऐसे रेंडमली किसी भी टारेक्शन में लगा अपने रिफ्रेंस में देखो थोड़े इस फ्लो में आ रहा है यह अगर देख सकते हो तो यहां पर इस थोड़े डाइगनल में होगा यहां पीछे से भी ऐसे डाइगनल में आएगा पूरे में क्योंकि अपन रिफ्रेंस में यहां देख सकते हैं कि इसे फ्लो में आ रहा है ठीक है तो अपर ढीच वाले पार्ट में यहां पर हाइलाइट है तो यहाँ पर shading नहीं करेंगे अपन यहाँ पर जो जितना ग्रेफाइट आएगा वो blending की मिदद से जितना आएगा उतनी करेंगे अन्ना बाकी में नॉर्मल तरीके से यहाँ shady करते हैं तो अब आइस करते हैं smoothly करना ठीक है पूरा अच्छे से blend हो जाना चाहिए यूपर वाला पार्ट है यह नीचे वाला पार्ट इसे करते करते हैं हलका हलका नीचे आना थाकि थोड़ा ग्रेफाइट नीचे की तरफ भी आज़ें हलका साथ ओके फिर यह आइब्रोस के बीच वाला पार्ट जो है हलका हलका साई से blend कर लो तो यह अपना पूरा एक पोर्शन हो गया अब नोज पर आते हैं कि कि पहले अभी देख लो ताकि यह व्लो में आ रहे ही हलका फिर नोज की जो टेप आती है हलका हलका कर रो थो नॉस्टिल है यह वाला पार राम से कर प्रींग 개 फिर नीचे वाला पार्ट यह हलका हलका लिप्स के नीचे वाला पार्ट भी कर लेना ओके इतना करो चीक्स वाले पोर्शन में क्या करना ब्रश पैसे धीरे-धीरे करते जाओ नीचे आराम आराम से करने ताकीफ स्मूध ब्लेंडिंग चाहिए अपन को धीरे-धीरे करो थोड़ा-थोड़ा उपर आते जाओ इस हाइलाइट वाले पार्ट पर ठीक है इसे उपर तक लाया अपन यह वाला पार्ट भी कर लिए धीरे-धीरे कर्व करते हुए एक बार मां पूरा उपर से नीचे तक एक बार में पूरा उपर से नीचे करते करते आ गया यहां तक इसे ऐसे सर्कुलर चला लो यहां पर प्रश हलका साथ बहुत जादा मत चलाना औरना वह डार्क हो जाएगा इतना चलाओ कि स्मूध ब्लेंडिंग आ जाए उसके बाद इयर्स पे संब्दिंग और तक इयर्स पे आराम आराम से सर्कुलर चला लो मैं करू इतना है और इंट कैसे करना यहां से करफ करते हुए लेगे आए यहां पर अंदर की तरफ लाइस ओभल के इस से थोड़ा सर्कुलर चला सकते हैं आराम आराम से अब जैसे यहां चीक्स पर करते-करते उपर लायते हैं यहां पर भी ऐसे करते-करते दीरे-दीरे यह वाला पार्ट ब्लेंड कर लो ज़र अच्छे से यहां पर ऐसे करते-करते हलका-हलका उपर आते जाएंगे जो हलका-हलका ग्रेफाइट है वो यहां पाउंडरी पर कर देना करते हैंडरी पर भी पेंसल से कर रहे हैं आपन सेकंड लियर सेकंड लियर में क्या यह आइज वाला ओके जैसे धीरे धीरे भाई अपन साइकुलर शेडिंग में धर से अपने दीरे धीरे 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 पूरे मेंट भरना नहीं है याद रखना अपने रिफ्रेंस में देखो आइस के नीचे यह हलकासा टूबी के लिए छूटी हुई है तो एक बाउंडरी टाइप बनी है यहां में तो वही अपन करेंगे सर्कुलर शेडिंग में धर से धीरे-धीरे अब यह उपर वारे पार्ट पे आएंगे अशित्ता ही नीचे वाला पार्ट जो दिख रहा है इसे इतना छोड़ देना इस तरीके से आराम-ाराम से करना है एक्टम बहुत डार्क नी करना ही है अपने को डार्क करना होगा तो अपने इक आल लेर लगा देंगे लेकिन अभी सेसे एक्टम डार्क नीकर इसे अराम अराम से और फिर इसके बाद कहा करना है नोस के बेस पे इहां पे नोस के बेस पे ठीक है जो आई लेशेस की शैडो है न यहां पे आपको एक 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 ठ्धान से और भी से पीछ पकड़ना है आगे पकड़ के स्ट्रोक्स नहीं लगा ना पीछे पकड़ो धीरे धीरे एक बन गया ठीक है पॉइंटेड वाले पार्ट से बनाना कि बहुत डार्क नहीं करना है यह को अपन गया इस तरीके से भी धीरे दिरे एसे का ज़ा रहा है ऊपर वाले पार्थ हमां ब्लेंड हो जानब हाराम से अि और वाला पार्ट लाइट है नीचेए कि जो शैडो आरी यह डार्क है इसानी होना चाहिए रिफ्रेंस हमें एक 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 को धाल से देखके बनाओ, जैसे इस में गिन लों 17 14zufम कि वैसी बनाओ जैसी रिफ्रेंस में कर्फ पतला है उसे पतला बनाओ, और मौता है हुँसे बनाओ लेफ फेसिंग है लेफ फेसिंग बनाओ, राइट फेसिंग है राइट फेसिंग बनाओ लेफ फेसिंग को और फेसिंग होना है इस तरीके से बालों की भी शेडव आरी ना हमकी हल्की तो चारेसे बाल बालों की शैडव आ रही है जो ओके इन्हें भी लाइट ली ऐसे ड्रॉ कर लो ड्रॉ करने के बाद अब ब्लेंड करना है ब्लेंड भी देख लो इसे वही अपन जैसे शेड किया है यह वाला पार्ट वैसी ब्लेंड करतेंगे ओके फिर आईज वाला पॉर्शन यह इंकम एंड तक ले जाने जरूव है जहां तक जा रहा है करते करते पहले उपर वाला कर लो अराम से ब्लेंड अब नीचे वाला एक फ्लो में ले जाने है अपनको और यह नोस पर भी ब्लेंड हो गया फिर अोस खब में और इंक information ब्लेंड महां या इंक टीछ नयक चर रग वालाएं